नेक्स्ट क्वेश्चन, uh, 2003 का सवाल है। क्वेश्चन से if a ball is thrown vertically upwards with speed u, the distance covered during the last t seconds of, uh, its ascent is. हमें बताना है कि जब गेंद को आपने, uh, नीचे से ऊपर फेंका है, सो सवाल ये है कि ये गेंद आपने यहाँ से ऐसे फेंकी, हाईएस्ट पॉइंट पे रीच की है और वापस मान लो नीचे आ रही है and all that stuff is going on. So हमें बताना है कि नीचे से जब आपने यू वेलोसिटी से फेंका है तो आखिरी टी सेकेंड में कितनी हाइट कवर की है। टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट आप यहाँ पे टी अज्यूम कर सकते हैं और यहाँ से यहाँ जाने का टाइम टी हो सकता है। ये हाइट बताना है कि टी सेकेंड में क्या आखिरी के टी सेकेंड, अब यह टी सेकेंड एक सेकेंड नहीं दिया है, ये एक सेकेंड, दो सेकेंड, पाँच सेकेंड कुछ हो सकता है, अज्यूमिंग कि यहाँ पे आपका, अ, टी जो है वो इस लेस देन आपका ऑफ कोर्स, अ, टाइम अपवर्ड जर्नी का। नाउ इस केस को करने के बड़े सारे तरीके हैं। अ, सबसे आसान तरीका समझते हैं। तो सबसे पहला तरीका तो ये है कि सबसे सिंपलेस्ट और बेस्ट तरीका इसको ये है कि, अ, इससे कॉन्सेप्ट भी आपको सीखने को मिलेगा कि नीचे से ऊपर जाने की जो आपकी जर्नी है उसी का मिरर इमेज है ऊपर से नीचे आने का। तो यहाँ से गेंद यू पे चली है, यहाँ आपकी वेलोसिटी ज़ीरो हो गई है, तो यहाँ पे अगर स्पीड देखेंगे तो हाईएस्ट पॉइंट पे आपकी ज़ीरो हो गई है। यहाँ से चलेंगे तो आपकी इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो है और यहाँ पे आके सेम वही की वही वेलोसिटी, अ, डाउनवर्ड जर्नी में आ जाएगी। तो अगर वहाँ पे हम बात करें एक सेकंड में, तो एक सेकंड जितनी स्पीड यहाँ पे है उतनी स्पीड यहाँ पे होएगी, डायरेक्शन अलग होएगी, इसलिए वेलोसिटी का अपोजिट साइन है। पर जितनी स्पीड उसने एक सेकंड में जितना डिस्टेंस नीचे से ऊपर ट्रेवल किया उतना ऊपर से नीचे ट्रेवल किया है। दो सेकंड पाँच सेकंड में जितना, आखिरी के पाँच सेकंड में जितना ट्रेवल किया है, पहले पाँच सेकंड में उतना ही ट्रेवल किया है। तो जो इसकी हाइट है, जो इसकी स्पीड है, जो इसका टाइम है, नीचे से ऊपर ऊपर से नीचे वाला सेम रहेगा। तो सिंपलेस्ट तरीका इसका ये हो सकता है कि अगर आपको ये बताना है यहाँ से यहाँ हाइट टी टाइम में जो उसने कवर की है वो सेम हाइट होगी जो ऊपर से नीचे आने में उसने टी सेकेंड में कवर की है। तो उसके लिए हम, अ, अ, सेकेंड इक्वेशन यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम सेकेंड यूज़ कर लें तो S is equal to U T plus half A T square use कर सकते हैं। तो आपकी एस या एच की जो वैल्यू बतानी है वो हो जाएगी zero plus half minus G multiplied by T square. तो इसकी वैल्यू आ गई हाफ जी टी स्क्वायर, ये माइनस साइन के साथ ये आपकी एच होएगी। माइनस साइन इसलिए बिकॉज, uh, ऊपर से इसको हमने ओरिजिन माना है। सेकंड केस में आपको डिस्टेंस ट्रेवल बताना है, तो आपका आंसर हो गया पॉजिटिव साइन के साथ half G T square. So based on this हम कह सकते हैं कि option number B would be the right answer.